हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rohtash Nimi और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कम्युनिकेशन के मॉडल्स के बारे में। दोस्तों इसके बारे में काफ़ी क्वेश्चन आते हैं तो ये करना हमारे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। दोस्तों आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। तो चलिए दोस्तों अब हम शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो की। दोस्तों ये जो लिखा ये शायद आपको समझ में ना आ सके, लेकिन टाइम की हमारे पास काफ़ी शॉर्टेज है, इसलिए मैंने जो नोट्स बना रखे थे उन्हीं से मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। अब देखिए मॉडल्स के बारे में बात करते हैं तो जो सबसे पहला मॉडल आता है दोस्तों वो होता है अरस्तु का मॉडल। सबसे पहले अरस्तु ने ये मॉडल दिया था, ग्रीक दार्शनिक थे ये, और इन्होंने किसके बारे में बताया था दोस्तों? स्पीकर, स्पीच, ओकेजन, ऑडियंस और इफेक्ट के बारे में इन्होंने बताया था, यानी कि 5 कंपोनेंट इसके अंदर थे। और जो स्पेशल जो इसके बारे में था ओकेजन, यानी कि किस ओकेजन के ऊपर हम कम्युनिकेशन कर रहे हैं, तो ये इसके ऊपर काफ़ी इन्होंने प्रमुखता दी थी, ठीक है। और अगला जो मॉडल आता है दोस्तों शैनन एंड वीवर का मॉडल आता है। क्लाउड शैनन वीवर ने दिया था ये 1948 के अंदर, न्यू जर्सी के अंदर। शैनन और वीवर थे वो गणितज्ञ थे, यानी कि वो मैथमेटिक्स के थे। और उसके बाद में दोस्तों इन्होंने जो मेन जो चीज़ दी थी वो थी नॉइज़ के बारे में इन्होंने बताया था। और इस मॉडल को दोस्तों मैथमेटिक मॉडल भी कहा जाता है। इन्होंने the mathematical theory of communication दी थी, ठीक है। तो और एक चीज़ और इसके अंदर लेवल सी के बारे में पूछा जाता है दोस्तों, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स के ज़रिए बताना कि level C in Shannon and Weaver model के अंदर क्या है। अगर नहीं पता होगा तो मैं आपको बताऊंगा। अब देखिए अगला जो मॉडल है लासवेल का मॉडल आता है। इन्होंने किसके बारे में बताया था दोस्तों? इन्होंने जो मेन चीज़ बताई थी उसके अंदर बताया था कि हु यानी कि कौन, से व्हाट क्या कहता है, इन which channel किस चैनल के द्वारा कहता है, टू वोम किसे कहता है, और what effect और यानी कि क्या इफेक्ट उसके ऊपर पड़ता है उसके बारे में बताया था। और इन सभी को उन्होंने कहा था कंट्रोल एनालिसिस कहा था। और इसके अंदर जो व्हाट है उसे कंटेंट एनालिसिस, which है मीडियम एनालिसिस, और वो ऑडियंस एनालिसिस, और what effect का मतलब इफेक्ट एनालिसिस के बारे में बताया था। अगला है जो दोस्तों वो है बिलम्बर श्रम मॉडल का जनसंचार मॉडल। इन्होंने मास कम्युनिकेशन का मॉडल दिया था और इन्होंने बताया था कि किस तरह से बड़ी जो जनता होती है, बड़ी जो ऑडियंस होती है उसके अंदर किस तरह से कम्युनिकेशन किया जाता है, इसके बारे में इन्होंने बताया था, ठीक है। अगर पेपर में आ जाए कि The process and effect of mass communication के बारे में किसने बताया था, तो वो आएगा विलंबर श्राम जनसंचार का मॉडल। और अब अगला जो आता है दोस्तों वो है बर्लोज मॉडल SMCR। इन्होंने इस मॉडल के अंदर ये बताया था कि किस तरह से हमारी ज्ञानेंद्रियाँ वो है चैनल का काम करती है, ठीक है। यानी कि जो हमारे आँख कान है और जो हम टच करते हैं, यानी कि वो किस तरह से हमारी ज्ञानेंद्रियाँ वो काम करती है, ठीक है। अगला है दोस्तों Osgood Schramm model, circular model, Charles E Osgood ने ये दिया था। इन्होंने बताया था दोस्तों जब एक व्यक्ति सेंडर बन जाता है और रिसीवर बन जाता है, यानी कि दोनों ही काम एक ही व्यक्ति करता है। जैसे मानसिक रूप से हम कुछ चीज़ें सोचते हैं, कुछ काम करते हैं, अपने आप सोचते रहते हैं, तो उस के अंदर जो एक ही व्यक्ति है वो ही सेंडर होता है, वो ही रिसीवर होता है। तो इसे हम जो सर्कुलर मॉडल कहा जाता है। और इन्होंने थ्योरी ऑफ मीनिंग भी दी थी, ठीक है। और अगला जो आता है दोस्तों जॉर्ज गर्बनर का जनरल मॉडल। इन्होंने दो मॉडल दिए थे, ठीक है, 1956 के अंदर। इन्होंने जो पहला जो मॉडल दिया था उसके अंदर क्या था दोस्तों, कोई व्यक्ति किसी घटना को अपने ढंग से जानता है और उसे अपने तरीके से ही दूसरों को बताता है, ठीक है। यानी कि देखो कोई घटना होगी कहीं पे, तो सबसे पहले हम देखेंगे उसे, ठीक है, हम उसे अपने हिसाब से समझेंगे, उसकी सच्चाई क्या है, क्या रियल में क्या है वो हमें नहीं पता है, लेकिन हम उसे अपने हिसाब से उसे देखेंगे, ठीक है, और आगे हम उसे अपने ही तरीके से उसे बताएंगे, और जबकि सच्चाई कुछ और हो सकती है, ठीक है। तो ये सबसे पहला मॉडल था, towards a general model of communication भी कहा जाता है इनके मॉडल को, ठीक है। और जो अगला जो इन्होंने मॉडल दिया था 1964 के अंदर दिया था, और इन्होंने ग्राफिक्स मॉडल, इसके जो मॉडल है इसको ग्राफिक्स मॉडल भी कहा जाता है, ठीक है। और इन्होंने आगे क्या इसमें इम्प्रूवमेंट किया था कि अब अगला व्यक्ति सुनी हुई घटना को तीसरे व्यक्ति के साथ अपने अनुसार साझा करेगा। यानी कि सबसे पहले कोई घटना हुई, उसको हमने अपने हिसाब से समझा और उसे दूसरे व्यक्ति को हमने बता दिया। अब जिस दूसरे व्यक्ति को हमने बताया वो दूसरा व्यक्ति अपने हिसाब से कोई बात समझेगा और तीसरे व्यक्ति को वो अपने अनुसार ही समझाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर से भी क्वेश्चन आते हैं। अगला आता है दोस्तों ब्रेडॉक मॉडल। ब्रेडॉक मॉडल के अंदर लक्ष्य प्रमुख रखा गया था, 1958 में दिया था। लासवेल मॉडल को इस तरह से पेश किया इन्होंने, जो लासवेल का जो मॉडल था हु से व्हाट से, यानी कि वो था, उसे इम्प्रूवमेंट किया था। इसके अंदर क्या था कि who says what, which medium, to whom, under what circumstance और for what purpose with what effect, ठीक है, इन्होंने इसके अंदर थोड़ा इम्प्रूवमेंट करके बताया था। और अगला जो आता है दोस्तों डीफ्लूर मॉडल, डीफ्लूर ने दिया था। और इसके अंदर क्या था दोस्तों कि सैनन वीवर के मॉडल को संशोधित किया था इन्होंने, और वेस्ले एंड मैकलिन का जो मॉडल है वो भी इन्होंने इंक्लूड किया था। इन दोनों मॉडल को इंक्लूड करके नया निकाला था। और इन्होंने जो मॉडल दिया था टू वे फीडबैक का मॉडल दिया था, यानी कि इन्होंने फीडबैक को समाहित किया था। अब देखो जैसे हमने सैनन एंड वीवर को किया था उसके अंदर नॉइज़ के बारे में बताया था लेकिन फीडबैक के बारे में नहीं बताया था, तो इन्होंने फीडबैक को इंक्लूड किया है। और फीडबैक के दौरान डेस्टिनेशन को सोर्स और सोर्स को डेस्टिनेशन बना दिया, ठीक है। तो टू वे जो मॉडल है वो है दोस्तों डी फ्लूरो मॉडल है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब अगला आता है दोस्तों hub model of mass communication, Herbert, ये पता नहीं आगे क्या नाम है दोस्तों, इन्होंने दिया था ये। और in this communication like a way of form, यानी कि इसके अंदर क्या होता है दोस्तों कि जो सेंडर है वो रिसीवर के पास कुछ इंफॉर्मेशन भेजता है तो वो एक वेव के रूप में ट्रैवल करती हुई जाती है, तो इसके बारे में इन्होंने बताया था। और अगला जो है दोस्तों वेस्ले एंड मैकलिन का जो मॉडल है उसका है दोस्तों। इसके अंदर क्या था, ABX के बारे में बताया था। और इन्होंने ABX के अंदर क्या था कि दोस्तों जो C है, C का मतलब है यानी कि जो गेट कीपिंग की जो अवधारणा है उसके बारे में इन्होंने बताया था, यानी कि गेट कीपर की क्या भूमिका होती है उसके बारे में इन्होंने बताया था, ठीक है। और आगे देखते हैं दोस्तों हम OP Singh संचार मॉडल, ओम प्रकाश सिंह ने ये दिया था। यह मॉडल संचार प्रक्रिया, चरणों, मार्ग व्यवस्था, विविध प्रकार आदि को समेटे हुए, यानी कि ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स मॉडल है दोस्तों, इसके अंदर सारी चीज़ें बताई हुई है, ठीक है। और अगला है दोस्तों preparation implementation impact model, Cutlip Sender and Vroom ने इनको दिया था। थ्री स्टेप यार्डस्टिक मॉडल, ये लिंडरमैन ने दिया था। अगला है दोस्तों पिरामिड मॉडल, ये मैक्रॉन ने दिया था। इनकी जो व्याख्या है दोस्तों वो एक्सप्लेनेशन यहाँ पे नहीं है, मेरे को मिली नहीं। Short term and continuity model Watson and Novel ने दिया था। Value and lifestyle Arnold Mischel ने दिया था। अगला है Frank E X Downs model, इसे दोस्तों स्पाइरल हेलिक्स मॉडल भी कहा जाता है।
ठीक है, तो फ्रैंक EX ने ये दिया था, यानी कि पहले जो संचार है वो थोड़ा होता है, फिर बड़ा होता है, फिर और बड़ा, फिर और बड़ा, फिर और बड़ा, यानी कि इस तरह से जो वह बड़ा होता जाता है। और न्यू कॉम्ब का ABX model, सबसे पहले जो ABX model आया था उसके बाद में ABXC model आया था, और ये दोस्तों ट्रायंगुलर मॉडल है ABX, यानी कि A और B किसी X विषय के ऊपर बातचीत कर रहे हैं। ठीक है, सेंडर, रिसीवर और मैटर। ठीक है, और जो ABXC के अंदर जो C था वो है गेट कीपर, ये आपको ध्यान रखना है। बेकर का मोज़ेक मॉडल, ठीक है, और उसके बाद में संचार का कन्वर्जेशन मॉडल, ये किनकैड ने दिया था, यानी कि बातचीत का मॉडल, संचार का आधुनिक मॉडल को मानवीय क्रियाओं को दर्शाता है, यानी कि संचार का आधुनिक मॉडल जो मानवीय क्रियाओं को दर्शाता है। अब अगला है दोस्तों गेट कीपिंग मॉडल, ये दिया था वाइट कर्ट्स लेविन, पता नहीं ये थोड़ा ध्यान से नहीं लिखा गया। और अगला है दोस्तों जोहरी विंडो मॉडल, ये दिया था जोसेफ लुफ्त हैरीगेट इंग्राम ने दिया था। और इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, ये आपको थोड़ा समझना ज़रूरी है, तो आप ये इसके बारे में मैं आपको एक अलग से वीडियो है उसके अंदर मैं बताऊंगा, ये थोड़ा एक्सप्लेनेशन काफ़ी लंबा करना पड़ेगा। ठीक है, अब है दोस्तों वेंडन जोहन्स मॉडल, इन्होंने 1951 में दिया था, और ये it's a complex model, ये काफ़ी उलझा हुआ मॉडल था इसका। और हब मॉडल मैंने आपको बता ही दिया था। ठीक है, और Vora's model for diffusion of concept, knowledge, attitude, behaviour, इसके बारे में ये कहा गया था। BOIS model ये दिया 1973 के अंदर, semantic reactor is a interpersonal communication. और उसके बाद में दोस्तों एलिब्रेशन लाइकहुड मॉडल, ये इसके बारे में भी दोस्तों आता है कि एलिब्रेशन लाइकहुड मॉडल किसने दिया था, ये PT and कोकोप, पता नहीं ये थोड़ा समझ में नहीं आ रहा, इन्होंने दिया था। ठीक है, तो दोस्तों मैं जो ये मॉडल बता रहा हूँ, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो मैं पहले माफ़ी मांगता हूँ आपसे। तो आप इनके बारे में इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं, और आपको कोई भी अगर इनमें गलती लगती है तो आप कमेंट बॉक्स के ज़रिए मुझे बताना ज़रूर, ताकि मैं आने वाली वीडियोस में सुधार कर सकूँ, और आप क्या चाहते हैं उनके बारे में भी हमें बताना। ठीक है, और ये देखो दोस्तों एक हेल्थ बिलीफ मॉडल, ये भी एक बार आया था।
तो ये दिया था होकबरम 1950 में दिया था और रोसनटॉक किगलेस ने दिया था। It is a predict health behaviour, यानी कि हेल्थ के बारे में ये बताता है। दोस्तों इसकी जो PDF है आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अब अगले जो मॉडल है वो देखते हैं दोस्तों। अगला है दोस्तों रिलेशनशिप फिल्टरिंग मॉडल, ये स्टीव डक ने दिया था। और अगला है दोस्तों small group communication, Fisher model भी कहते हैं दोस्तों, फिशर्स मॉडल भी कहते हैं इसे, तो इन्होंने दिया था ये। और इसके अंदर दोस्तों ओरिएंटेशन, कॉन्फ्लिक्ट, एमरजेंस और रेनफोर्समेंट की अवधारणा इसके अंदर। अगला है दोस्तों relationship model, Mark J Knapp ने दिया था। How relation grow and last and also how they end, यानी कि इसके अंदर बताया गया था कि किस तरह से हमारे रिलेशन है वो शुरू होते हैं और किस तरह से हमारे रिलेशन है वो ख़त्म हो जाते हैं। This model in 10 different stage हैं दोस्तों। इसके बारे में भी वो काफ़ी लंबा चौड़ा है तो बाद में कभी बताऊंगा। अभी के लिए आप इतना याद रख लो कि ये मॉडल है किसने दिया था, रिलेशनशिप मॉडल दिया था मार्क जे क्नैप ने दिया था। स्मॉल ग्रुप communication model ये मैंने पहले बताया, मार्शल स्कॉट पोल ने दिया था, सॉरी ये अलग है और ये अलग है, ठीक है। प्रोपगेंडा मॉडल ये एक बार आया था दोस्तों, propaganda model Edward S Herman और नोम चॉम्स्की ने ये दिया था। यानी कि किस तरह से जो बाज़ार के अंदर जो लोग हैं, जो एडवर्टाइज़र है, किस तरह से ऑडियंस का यूज़ करते हैं उसके बारे में बताया था कि मीडिया, एडवर्टाइज़र और ऑडियंस के बारे में इन्होंने बताया था, ठीक है। और 5 फिल्टर होते हैं इसके अंदर, size, ownership, funding, source, flex, anti communism, ठीक है, एंटी कम्युनिज्म, तो ये आपको ध्यान रखना है। पेरिस मॉडल चार्ल्स सैंडर ने दिया था और इन्होंने साइन के बारे में बताया था, ऑब्जेक्ट इंटरप्रिटेशन ये पता नहीं क्या है। और अगले दोस्तों the big five factor, ये कोई लिखा ही नहीं। Meaning of meaning model Charles K Ogden और ओवर आर्मस्ट्रॉन्ग जी, पता नहीं क्या है ये भी। और ट्रांजैक्शनल मॉडल डेन बर्नाल्ड ने दिया था, ठीक है। मल्टी लेयर्ड फीडबैक सिस्टम, इसके अंदर मल्टी लेयर फीडबैक के बारे में बताया था, ट्रांजैक्शनल मॉडल, ठीक है। और मास्लोज पिरामिड ऑफ नीड, इसके अंदर क्या था दोस्तों, psychological need, safety need, love and belonging need, esteem need, self Actualisation need. दोस्तों ये जो है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है और इसके बारे में ये एक क्वेश्चन आया हुआ था, ये आगे पीछे दिए हुए थे और इनको क्रम वाइज लगाना था। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और एक बार फिर से आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर कुछ गलती हुई है तो आप हमें ज़रूर बताइए, हम उसमें सुधार करने की कोशिश करेंगे। और दोस्तों बात यह है कि मेरे पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता, तो जब भी मेरे को टाइम लगता है तो मैं वीडियोस डालता हूँ, तो आप थोड़ा वेट कर लीजिए करें। और दोस्तों लास्ट में एक बार फिर से वही रिक्वेस्ट कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।